Hello students, welcome to Genius Mentors. तो बेटा हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है मोशन। तो मोशन क्या है आपने पढ़ा था, यानी टाइम के हिसाब से अगर किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज हो जाती है, जैसे बादल चलते हैं या पंछी उड़ते हैं या मछलियाँ तैरते हैं या आप चलते फिरते हैं, हवा चलती है, ये सारा हमने किस में पढ़ा, मोशन में। तो चलिए आज हम करेंगे how to describe motion. Motion को आप डिस्क्राइब कैसे करोगे? Describing motion means the movement of a body और ऑब्जेक्ट is called motion. मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट का मूव करना, जैसे आपके हाथ हिल रहे हैं तो ये भी क्या है, एक मोशन है, मतलब अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं। A body is said to be in motion. किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी बॉडी को हम कब बोलेंगे कि वो मोशन में है? When its position changes continuously with respect to a stationary object. किसी एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट के कंपेयर में जब उस बॉडी की पोजीशन चेंज हो जाए तो उसे हम क्या बोलेंगे कि वो मोशन में है, वो मूविंग है। जैसे कि मैं यहाँ खड़ी हूँ, आपके सामने ये बोर्ड है, ठीक है। अब बोर्ड की पोजीशन वही है, बोर्ड को आप स्टेशनरी ऑब्जेक्ट मानोगे और मैं यहाँ से चल के यहाँ पहुंच गई, मेरी पोजीशन क्या हो गई, चेंज हो गई, तो मैं किसमें हूँ, मोशन में हूँ, ठीक है। किसके कंपैरिजन में, बोर्ड के कंपैरिजन में, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या है, यानी किसी एक चीज को आप फिक्स मान के जब दूसरे की पोजीशन उ, उसके कंपैरिजन में देखते हो, ठीक है, अगर उसकी पोजीशन बदल रही है तो क्या होगी, वो ऑब्जेक्ट वो मोशन में होगा। We describe the location of an object by specifying a reference point. तो इसलिए हम किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए क्या करते हैं, एक रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, ठीक है। तो how to describe motion, reference point के थ्रू हम किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन को डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। चलिए हम एक एग्जांपल से समझते हैं क्या है वो reference point. Let's assume that a school in a village is 2 kilometre north of railway station. हमने क्या किया, एक गांव के अंदर क्या था, एक स्कूल था, कहाँ था, 2 kilometre north of railway station. यहाँ पे रेलवे स्टेशन मान लिया हमने, ठीक है, और यहाँ पे आपका स्कूल है, ठीक है। कितनी दूरी पर है, 2 किलोमीटर दूरी पर है। नॉर्थ में बोला है ना, तो ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट होते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, स्कूल की पोजीशन को स्पेसिफाई किया है, किसके रेफरेंस में, रेलवे स्टेशन के रेफरेंस में, है ना। तो ये क्या हो गया, ये जो रेफरेंस पॉइंट हमने लिया, क्या लिया, रेलवे स्टेशन, वो क्या हो गया, वो उसका ओरिजिन हो गया। कहने का मतलब ये है कि हम यहां से चले हैं और स्कूल पहुंचे हैं कहाँ से चले हम? रेलवे स्टेशन से चले हैं और स्कूल पहुँचे हैं, तभी हमें पता लगा कि ये डिस्टेंस दो किलोमीटर है। तो हमने किसका रेफरेंस, क्या हुआ, पोजीशन चेंज हुई, इसका मतलब वो चीज मोशन में है जो रे, रेलवे स्टेशन से स्कूल तक जाएगी। So we have specified the position of a school with respect to railway station. In this example the railway station क्या हो गया, रेफरेंस पॉइंट हो गया। To describe the position of an object we need to specify a reference point, और उसे हम क्या बोलते हैं, उसका ओरिजिन। तो इसलिए जो मोशन की शुरुआत हुई वो कहाँ से हुई, ओरिजिन से हुई। और ओरिजिन क्या है आपका, रेलवे स्टेशन। तो रेलवे स्टेशन क्या है आपका, रेफरेंस पॉइंट, या फिर एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है जिसके कंपेयर में हमने दूसरी चीजों को देखा कि वो मोशन में है या रेस्ट पे है। क्लियर है? एक और एग्जांपल करते हैं। देखो ये घर है, ये पेड़ है, घर के सामने एक पेड़ है और सामने एक रोड है, ठीक है। अब आपका जो हाउस है वो वहीं पे है, पेड़ है वो भी वहीं पे है, तो दोनों के दोनों क्या हो गए, स्टेशनरी ऑब्जेक्ट हो गए। लेकिन हमने क्या किया, घर के सामने से एक कार जा रही थी, हमने उसे देखा, घर में हम बैठे, घर के रेफरेंस में कुछ टाइम बाद ये कार पहले यहाँ थी, थोड़ी देर बाद कहाँ चली गई, यहाँ, ठीक है। यानी कुछ टाइम के अंदर उसकी पोजीशन चेंज हो गई, किसके रेफरेंस में, हाउस या फिर ट्री, दोनों में से आप कुछ भी मान लो, दोनों ही क्या है, स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है। तो क्या हुआ, वो कार किसमें थी, मोशन में थी, तभी तो उसकी पोजीशन चेंज हुई। तो इसने क्या किया, मोशन को डिस्क्राइब किया। ओरिजिन कहाँ से हुआ, आपके हाउस से या ट्री से, और कहाँ पहुँच गई, अपनी फाइनल पोजीशन पर। क्लियर है? तो क्या है, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की जब पोजीशन चेंज हो जाए टाइम के हिसाब से, किसके रेफरेंस में, पर्टिकुलर पॉइंट ले लो या फिर पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के रेफरेंस में या एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट के रेफरेंस में, तो उसे हम बोलेंगे मोशन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट करते हैं, motion along a straight line. कि मोशन तो हम कर रहे हैं बट ये कितने टाइप का हो सकता है, अलग-अलग होता है। तो इसलिए पहले हम बात करेंगे स्ट्रेट लाइन, मतलब सबसे सिंपलेस्ट तरीका क्या है, बस आप सीधे चलते रहो, है ना। तो क्या होगा, simplest type of motion is the motion along a straight line, जिसे हम इसे एक एग्जांपल से ही देखेंगे। Consider the motion of an object moving along a straight line. हमने एक ऑब्जेक्ट लिया जो एक स्ट्रेट लाइन में क्या कर रहा था, मूव कर रहा था। जो ऑब्जेक्ट है वो स्टार्ट कर रहा है अपनी जर्नी कहाँ से, पॉइंट ओ से, ठीक है। तो ओ को हम क्या मानेंगे, उसका रेफरेंस पॉइंट या ओरिजिन मानेंगे। फिर लेट ए बी सी, इसमें कुछ पोजीशंस हैं जो चेंज हुई हैं उसकी। Represent the position of object at different instant. हमने क्या किया, सबसे पहले at first the object moves through C B and reaches A. हमने एक ऑब्जेक्ट लिया, कहाँ था वो? ओ पे था, ठीक है, और कहाँ पहुंच गया? सी और बी से होता हुआ ए पे पहुंच गया। तो ये क्या है उसकी इनिशियल पोजीशन, और ए क्या है उसकी फाइनल पोजीशन। क्लियर है? उसके बाद क्या बोला उसे? Then it moves back along the same path and reaches C through B. क्या हुआ फिर? क्या किया उसने? बोला इसी पाथ से वापस आ गया, कहाँ आ गए? सी पे वापस आ गए, है ना। किससे होता हुआ? बी से होता हुआ, मतलब उसने सेम पाथ फॉलो किया। तो इतना सारा जब वो चला, कहां से? ओ से ए तक गया और ए से वापस सी तक आया, तो क्या हुआ? उसकी पोजीशन चेंज हुई। आपके पास दो तरीके हैं इसको करने के। एक तो हम ये देखें कि टोटल कितना चेंज आया, फाइनली तो क्या था, ओ से और सी पे पहुंच गया, बस इतना ही डिफरेंस है उनमें, ठीक है। या फिर हम ये लें कि ओ से पहले ए तक गया और ए से फिर सी पे आया, ठीक है, तो कितना कवर करेगा? जो टोटल पाथ कवर करेगा, जो टोटल लेंथ कवर होगी वो कितनी होगी? ओ ए प्लस कितना होगा? ए सी, ठीक है। ओ ए कितना है आपका? 60, ए सी कितना है आपका? ये टोटल 60 है, उसमें से पहले वाला 25 लेस कर दोगे कितना आएगा? 35, तो कितना हो जाएगा आपका? 95 किलोमीटर। तो कितना टोटल चला वो? 95 किलोमीटर उसने दूरी तय की। वो क्या कहलाएगी? It is known as distance covered by object. क्या कहलाएगी? This is the distance covered by the object. Clear है? लेकिन हम इसी एग्जाम्पल को दूसरे तरीके से देखें, हम बोले ओ से गया था और सी पे आके रुक गया, हमें नहीं पता आगे गया कि नहीं गया। क्या हुआ? कोई आदमी था, हमने देखा कि यहां से चला है ओ से, हमने थोड़ी बाद थोड़ी देर बाद देखा कहाँ मिला हमें, सी पे मिला। अब आगे का डिस्टेंस उसने कवर किया या नहीं किया वो हमें नहीं पता, सिर्फ हमने उसे वहीं देखा है। तो क्या करेंगे हम, मेन डिस्टेंस हम निकालेंगे। ये क्या होगा? ये होगा उसका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो उसने कवर किया, जो हमने उसकी इनिशियल पोजीशन देखी और फाइनल देखी, बीच में कहाँ गए कहाँ नहीं गए वो हमें नहीं पता, ठीक है। तो पहले फाइनल पोजीशन ये थी, लेकिन बाद में क्या थी उसकी फाइनल पोजीशन ये थी।
ठीक है, उसने दो स्टेटमेंट दी थी। तो जो फाइनल पोजीशन है तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगी आपकी मिड पोजीशन। तो इसको अब हम हटा देते हैं क्योंकि हमें नेक्स्ट क्वेश्चन मिल गया है। तो क्या होगा, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन, अगर इन दोनों में हम डिफरेंस देखें, दोनों का जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, वो कहलाएगा आपका डिस्प्लेसमेंट। तो चलिए देखते हैं क्या है displacement. To describe distance we need to specify only the numerical value and not the direction of motion. हमें डिस्टेंस को क्या किया हमने, टोटल पाथ देखा कितना कवर किया है, उसे मेजर करने के लिए सिर्फ हमने क्या देखी, उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू देखी कितना कवर किया, 95 किलोमीटर किया है। ठीक है, तो उससे हमें क्या पता चलता है, there are certain quantities which are described by specifying only their numerical values. और इस न्यूमेरिकल वैल्यू को, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की न्यूमेरिकल वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, उसका मैग्नीट्यूड। क्या बोलते हैं, मैग्नीट्यूड। ठीक है, फिर अगर हम इनिशियल और फाइनल पोजीशन भी देखते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, वो कहलाएगी उसकी मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, कि कौन सी डायरेक्शन में वो जा रहा है। ठीक है, तो फिजिकल क्वांटिटी जो है वो जनरली हम इसमें आपकी फिजिक्स के अंदर दो टाइप की करेंगे, एक होती है स्केलर और एक होती है आपकी वेक्टर। ठीक है, तो जिसमें सिर्फ हम मैग्नीट्यूड लेंगे, यानी सिर्फ उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू लेंगे, तो क्या कहलाएंगी, स्केलर क्वांटिटी। और जिसमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों ले जाएंगी वो क्या कहलाएंगी आपकी वेक्टर क्वांटिटी। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं? तो अभी तक हमने क्या देखा है, सिर्फ डिस्टेंस कवर किया है। दूसरी जो टर्म है वो हम अभी करते हैं। For this example, can you find out the distance of final position C of object from initial position O? ठीक है, फाइनल पोजीशन C, C उसकी क्या है, उसकी फाइनल पोजीशन है, और O क्या है, उसकी इनिशियल पोजीशन है। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या है, कितना कवर किया, हमें डायरेक्टली नजर आ ही रहा है कि ये कितना है, 25 है ना, 25 किलोमीटर।
तो ये जो डिफरेंस है ना, ये सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू दे रहा है किसके, डिस्प्लेसमेंट की, ठीक है। So this difference will give you the numerical value of displacement of object from O to C through A, ठीक है। हमें क्या पता चला, लेकिन डायरेक्शन भी बताई है। O से C पहुंचा कब है, A के थ्रू होता हुआ पहुंचा है, ठीक है। तो आप कैसे निकालोगे वैसे इसकी अगर हमें निकालनी है तो क्या करोगे, O A minus A C. O A कितना है आपका 60 माइनस ए सी कितना है आपका 35, तो ये आपका आएगा 25 किलोमीटर। आपको ऐसे मेजर करना है, ठीक है। तो ओ ए माइनस ए सी हमें पता चला कि वो ए से होता हुआ सी पहुंचा है, तो डायरेक्शन भी आपको पता चल गई। तो the shortest distance measured from initial to final position of an object is known as displacement. तो जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम लेंगे, अगर टोटल पाथ लेंथ कवर हम देखते हैं तो क्या कहलाएगा, डिस्टेंस, और अगर हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लेंगे तो वो क्या कहलाएगा, डिस्प्लेसमेंट। कि हमें फाइनली ये देखना कि ऑब्जेक्ट अपनी जगह से हिला कितना है, सिर्फ ओ से सी, पहले यहाँ था अब यहाँ है, इतना ही तो खिसका है अपनी जगह से, तो क्या कहलाया उसका, डिस्प्लेसमेंट। क्लियर है? चलिए और एग्जांपल लेते हैं। Can the magnitude of displacement be equal to distance travelled by an object? जो मैग्नीट्यूड है किसका, डिस्प्लेसमेंट का, वो डिस्टेंस ट्रेवल्ड के इक्वल हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। हम कह रहे हैं कि एक ऑब्जेक्ट है ओ पे, ठीक है, अब वो पहुंचा है ए पे, क्लियर है, लेकिन वापस नहीं आया, वहीं रुक गया। तो जो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट है वो दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। क्लियर? कहने का मतलब ये था, जो आपने देखा, अगर इनिशियल पोजीशन ओ है और फाइनल पोजीशन ए होती, वो वापस नहीं आया होता, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू सेम होती। क्यों? ओ से चला ए पे पहुंचा, ठीक है, उसकी इनिशियल और फाइनल डेस्टिनेशन वही थी, तो क्या हुआ, ओ से चला ए पे पहुंचा, डिस्टेंस भी उतना ही कवर करेगा और डिस्प्लेसमेंट भी उतना ही, क्योंकि फाइनल पोजीशन भी वही है, ठीक है। तो टोटल पाथ लेंथ कवर्ड और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर्ड दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो मैग्नीट्यूड जो है इक्वल हो सकता है। Further, we will notice that the magnitude of displacement of a course of motion may be zero, but distance covered is not zero.
क्या है, हम ये भी देख सकते हैं कि जो मैग्नीट्यूड है वो डिस्टेंस के इक्वल तो हमने देख लिया, वो जीरो हो सकता है और डिस्टेंस जीरो हो सकता है। डिस्टेंस जीरो नहीं हो सकता क्योंकि वो कुछ ना कुछ तो क्या करेगा, डिस्टेंस कवर करेगा, है ना। कुछ ना कुछ तो वो चला है, उसने इतनी मेहनत की है, चल के वहां तक पहुंचा है। तो आपने जो लिया था, अगर हम इसका डिस्टेंस देखेंगे, डायरेक्शन नहीं देख रहे, सिर्फ इनिशियल फाइनल पोजीशन नहीं ले रहे, हम टोटल कवर कर रहे हैं। तो ओ से चला ए पे गया और ए से वापस ओ पे आ गया, तो कितना हो गया, ओ से चला ए पे गया, कितना था डिस्टेंस आपका, 60 किलोमीटर है, और ए से वापस ओ पे आ गया, ठीक है। तो जो डिस्टेंस कवर्ड होगा क्या होगा, O A plus A O, 160 हो गया, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, ओ से चला था और ओ पे ही आ गया, कुछ चला ही नहीं फिर तो, तो क्या हो गया, जीरो हो जाएगा। तो क्या है, जो मैग्नीट्यूड है डिस्प्लेसमेंट का वो जीरो हो सकता है, बट डिस्टेंस जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। If we consider the object to travel back to O, then final position coincides with the initial position, कि जो फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन दोनों एक ही हैं, इसलिए डिस्प्लेसमेंट क्या, क्या हो जाएगा, जीरो। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं? चलिए बढ़ते हैं आगे, एक एग्जांपल लेते हैं। A man travels a distance of 1.5 meter towards east. हमें क्या दिया है, हम एक डायग्राम बना लेते हैं पहले, जिसके हमें पोजीशन पता है, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। क्या किया, एक मैन है, एक डिस्टेंस कवर कितना है, कितना, 1.5 मीटर टुवर्ड्स ईस्ट। यहां था, यहां पे हमने ओ मान लिया, ठीक है। यहां से यहां गया, ये कितना है, 1.5 मीटर का डिस्टेंस है, ये ए मान लिया। Then 2.0 metre towards south, अब कहाँ गया, साउथ की तरफ बढ़ा, कितना चला है, 2 मीटर, ठीक है, ये हमने बी मान लिया। And finally reaches to his original position, तो वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे पहुंच गया, ओ पे वापस आ गया। तो हम क्या करेंगे, इसे मिला देते हैं, ठीक है, कर लिया। अब हमें क्या करना है, what is the total distance cover, distance कितना कवर किया उसने, पहले ये निकाल लीजिए आप, पाइथागोरस की थ्योरम पता होगी, तो ओ बी कितना आएगा, ओ बी का square is equal to O A square plus A B square, ठीक है। तो ओ बी क्या होगा, ओ ए क्या है आपका 1.5 का स्क्वायर प्लस ए बी क्या है 2 का स्क्वायर और उसका रूट, यह आ जाएगा आपका 2.25 प्लस 4.00 ताकि आपको जोड़ने में आसानी हो, इसलिए लगाया मैंने जीरो। ये होगा आपका सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो इसका रूट ये आ गया टू पॉइंट फाइव मीटर। क्लियर है? तो ये होगा आपका two point five. Two point five metre इधर चलाई तो जो डिस्टेंस कवर होगा टोटल वो कितना है? डिस्टेंस होगा आपका O A plus A B plus B O या ओ बी, कुछ भी लिख लो आप। ओ ए कितना है? वन पॉइंट फाइव प्लस ए बी कितना है? टू प्लस ओ बी कितना है आपका? टू पॉइंट फाइव, तो कितना हो जाएगा आपका? सिक्स हो गया। ये आएगा आपका सिक्स मीटर। कितना डिस्टेंस कवर किया उसने टोटल? सिक्स मीटर। बट हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है? What is his resultant displacement? उसका रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? वो ओ से चला था, ओ पर ही आ गया, कुछ नहीं होगा रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट। कैसे? आप ये भी देख लीजिए। देखो अब इस वैल्यू को अगर इसमें से लेस करोगे तो ये आ नहीं सकता, क्योंकि हमने क्या देखना है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन दोनों क्या कर रही है, कोइंसाइड कर रही है। क्या कर रही है? कोइंसाइड कर रही है, दोनों सेम ही है, हमें नहीं देखना वो इधर से गया, इधर से गया, इधर से गया। क्लियर? हमें क्या देखना है, सिर्फ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर देखना है। वो क्या होगा, रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगा जीरो। क्लियर? तो डिस्प्लेसमेंट जीरो है बट डिस्टेंस कितना है, सिक्स, तो डिस्टेंस हमेशा ही पॉजिटिव होगा। ठीक है, चलिए, इसीलिए दोनों फिजिकल क्वांटिटी क्या करती हैं, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट क्या कर रही है, किसी भी ऑब्जेक्ट के ओवरऑल डिस्टेंस को बता रही है कि वो कितना है, ओवरऑल मोशन को। ठीक है, use to describe the overall motion of an object, जो कि to locate its final position with reference to its initial position at a given time. क्या बता रही है दोनों की दोनों ये बता रही है कि किसी भी गिवन टाइम पीरियड के अंदर पहले उसकी पोजीशन क्या थी और फाइनल पोजीशन क्या है। ठीक है, तो क्या कर रही है, उसके मोशन को डिस्क्राइब कर रही है। क्लियर? चलिए दोनों में फिर डिफरेंस देख लेते हैं। तो डिस्टेंस क्या होगा, the length of actual path travelled by body, कि एक्चुअल में उसने कितना टोटल कवर किया है वो क्या है, डिस्टेंस। और जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो क्या है आपका, डिस्प्लेसमेंट। डिस्टेंस हमने देखा सिर्फ मैग्नीट्यूड है तो क्या होगी, एक स्केलर क्वांटिटी। और डिस्प्लेसमेंट में दोनों चीजें हम देख रहे हैं, उसकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन यानी magnitude as well as direction, तो क्या होगी, vector quantity. Distance is always positive क्योंकि वो कुछ ना कुछ तो जरूर कवर करेगा, but it can be zero, positive और नेगेटिव। किसके बारे में बात करें, डिस्प्लेसमेंट के में।
तो डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव ही है, वो डिस्प्लेसमेंट के इक्वल भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है, इक्वल टू और ग्रेटर देन, ठीक है, इक्वल टू और ग्रेटर देन डिस्प्लेसमेंट। बट जो डिस्प्लेसमेंट है वो हमेशा क्या होगा, या तो कम होगा या फिर इक्वल होगा। दोनों की यूनिट क्या है मेजरमेंट की, मीटर में, दूरी को हम मीटर में मापते हैं। It never decreases with time, but अगर आप वापस मुड़ के आ रहे हो तो क्या हो रहा है, ये नेगेटिव में जा रहा है, तो it can decreases with time and can be zero, क्योंकि अगर अब फाइनली अपनी उसी पोजीशन पे आ जाता है तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं? तो अगर आपसे पूछा जाए what is the difference between distance and displacement, तो आपको इसी तरीके से एक टेबल बनानी है, समझ आपको आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कोई एग्जाम्पल लेके आप उससे एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर कुछ ना समझ आए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्लियर है बेटा? चलें आगे। अब एक एक्टिविटी करते हैं। Take a metre scale and a long rope. हमने क्या किया, कोई मीटर स्केल, कोई लंबी रस्सी ले ली। क्या किया, walk from one corner of a basketball court to its opposite corner along its sides. ठीक है, हम साइड से होते हुए क्या हुआ, उसके अपोजिट कॉर्नर पे पहुंच गए। Measure the distance covered by you and magnitude of displacement. फिर दोनों में डिफरेंस क्या होगा, तो ले लेते हैं बास्केटबॉल का कोर्ट। हमने क्या किया, रस्सी ली, ये मान लिया ए पॉइंट है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। ठीक है, अब वो रस्सी हमने क्या किया, हमने ऐसे ली, यहां से होते हुए, ठीक है, हम कहाँ पहुंच गए, सी पे पहुंच गए। क्या किया हमने, ए से सी पे पहुंच गए, अपोजिट कॉर्नर पे। तो इसका डिस्टेंस क्या होगा, मान लो ये था आपका सिक्स मीटर, ठीक है, ये था आपका एट मीटर, ठीक है, तो डिस्टेंस कितना हुआ आपका, सिक्स प्लस एट, फोर्टीन मीटर आ गया। लेकिन हमें क्या करना है, हमें इनिशियल पोजीशन देखनी है और फाइनल पोजीशन देखनी है। तो जब हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मेजर करेंगे तो वो हम कैसे करेंगे, हमें इसका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इस तरीके से मेजर करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो आपके एसी की वैल्यू क्या होगी, AC square is equal to A B square plus B C square और उसका रूट। ठीक है, तो सिक्स स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर का रूट आ जाएगा। इसको स्क्वायर को हटा दो फिर यहाँ से, ये पाइथागोरस की थ्योरम है, ये आपने सिक्स क्लास एट्थ क्लास में भी की होगी। तो ये होगा thirty six plus sixty four और उसका रूट कितना हो जाएगा, हंड्रेड का रूट कितना होता है, टेन। तो ये क्या आ जाएगा आपका, टेन मीटर। अब डिस्प्लेसमेंट कितना है आपका, टेन मीटर। डिस्टेंस कितना आया है, फोर्टीन मीटर। तो दोनों में कुछ डिफरेंस है, बिल्कुल है। तो यही बताना था कि डिस्टेंस तो होता है जो टोटल पाथ लेंथ कवर की जाती है, और डिस्प्लेसमेंट होता है जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर किया जाता है। सिर्फ हमें इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में एक स्ट्रेट लाइन लेनी है। तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों ही स्ट्रेट लाइन मोशन को क्या करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं। क्लियर है? यानी उसकी पोजीशन जो चेंज हुई है टाइम के हिसाब से। एक और एक्टिविटी ले लेते हैं। Automobiles are fitted with a device that shows the distance travelled. जो व्हीकल्स होते हैं उनके अंदर क्या होते हैं, एक डिवाइस होती है जिससे हम क्या करते हैं, हाँ, वो हमें रीडिंग देती रहती है कि हमारा व्हीकल कितना चला है, ठीक है, कितना डिस्टेंस उसने कवर किया है। उस डिवाइस को हम बोलते हैं ओडोमीटर, ठीक है। तो क्या किया, एक कार थी उसके अंदर भी ओडोमीटर तो होगा। Driven from Bhubaneswar to New Delhi, Bhubaneswar से नई दिल्ली आई है। तो जो डिफरेंस आया ना किसका, final reading and initial reading, वो कितना है, 1850 किलोमीटर। तो जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा आपका, 1850 किलोमीटर ही होगा। बट उसने क्या पूछा है, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट क्या होगा दोनों के बीच का। मान लो ये न्यू दिल्ली है, ये भुवनेश्वर है, ठीक है, तो वो ऐसे होता हुआ है, होता हुआ है, ऐसे इस तरीके से गया होगा। स्ट्रेट लाइन तो हो नहीं सकती। नई दिल्ली से उड़ीसा तक अगर जाओगे, बहुत सारी नदियां भी आती हैं रास्ते में, पहाड़ भी आते हैं, तो आपको रास्ते चेंज करने पड़ेंगे। तो जो आप ऐसे टेढ़े मेढ़े होते गए हो तो टोटल डिस्टेंस कितना आपका, 1850 किलोमीटर। लेकिन जब आपको एक्चुअल डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट जब निकालना होगा तो क्या लोगे आप, एक स्ट्रेट लाइन लोगे, ठीक है, क्या लोगे, एक स्ट्रेट लाइन लोगे। अब यहाँ पे हमने पहुंचा दिया इसको ऐसे, ये दो पॉइंट है ए और बी। तो स्ट्रेट लाइन जो है क्या करेगी, ये जो बाकी का डिस्टेंस है उसे हटा देगी। तो आप कैसे करोगे, जो स्ट्रेट लाइन में पॉइंट आएंगे ना, सिर्फ आप उन्हें ही क्या करोगे, उन्हें आपस में मिला दोगे, उन्हें मीट करना है। तो हमारा डिस्टेंस कितना है, डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा आपका, 1631 किलोमीटर, और जो डिस्टेंस है वो कितना आपका, वो होगा आपका 1850 किलोमीटर। ठीक है, तो अगर ये पूछा जाए कि डिस्प्लेसमेंट 1850 हो सकता है, नहीं हो सकता, क्योंकि ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं है, हमें कहीं ना कहीं से मुड़ के जाना पड़ेगा। क्लियर? तो ये था बेटा आपका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में, यानी motion along a straight line. इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन भी करेंगे, आप खुद भी ट्राई करना, नहीं समझ आए कमेंट सेक्शन में लिख देना, आपको आंसर जरूर मिलेगा। Thank you, God bless you, have a nice day. इसी तरीके से हमारे साथ बने रहना, हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।